इस वीडियो इस पॉंसर बाइ पिक्स टून्स एनिमेशन स्टूडियो देश दुनिया से जुरी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करे वर्ल्ड ब्रेकिंग न्यूस चैनल उपराष्ठ पती वेंका याइन आईडू ने पूछा बीफ खाने और किस करने के लिए फेस्टिवल क्यों? मुमाई में आयोजी तेक कारिक्रम के दौरान उपराश्पती वैंकायन आइडू बीफ फेस्टिवल और खुले आम किस करने वालों पर जम कर भढ़के इसके साथ ही उन्हें संसत्भवन के हमलों के अधोशी अफजल गूरू को फासी दिये जाने के विरोध में कारिक्रम करने वालों को भी जम कर लताड़ा वेंकायन आइडू ने लोगों को ऐसे कारिक्रमों से दूर रहने की सलहा दी है वेंकायन आइडू ने कहा देखिए आप बीफ खरना चाहते हैं तो बेशक खाईए लेकिन ऐसे फेस्टिवल्स काया जंग क्यों करते हो अगर आप किसी को किस करना चाहते हो तो इसके लिए आपको फेस्टिवल्स या किसी की इजास लेने की क्या जरूरत है साथी वेंकायन आइडू ने कहा कि अफजल गुरू को लीजे कुछ लोग उसके नाम का गुर्गान कर रहे हैं आखिरी ये हो क्या रहा है वो हमारे संसत भवां को बम से उणाने की धमाके से आया था वैसे बता दे कि वेंकायन आइडू जब केंद्री मनती थे तब भी उन्होंने बीव का विरोध नहीं किया उन्होंने इस विकार किया था कि वो खुद भी मांसाहर को पसंद करते हैं उनका मानना है कि भोजन सभी का व्यक्तिकत मामला होता है लेकिन किसी की भावनाओं को आहत करने के लिए भी फेस्टिवल का आयोजन करने का गलत मानते हैं बता दे कारिकरम आर ए पौददार कालेज में आफ कॉमर्स एंड एकोनॉमिक्स की ओर से आयोजित हुआ था वेंकायन आईडू मुंबई स्थित इस कालेज में प्लैटिनम जूबली कारिकरम में हिस्सा ले रहे थे उपराश्टपती ने कारिकरम में मौजूद लोगों घर और कालेज का माहल को तनाव रहित बनाने की अपील की उन्होंने कहा ये दरुभाग पून है कि कुछ पैरेंट्स अपने बच्चों की क्षमता को समझ नहीं पाते हैं धन्यवाद